इस पूर्व कप्तान ने बचाया था सहवाग का करियर अब वीरू उन्हें बनाना चाहते हैं टीम इंडिया का चैन अकरता टीम इंडिया के पूर्व स्पोटक सलामी बले बाजवी रेंदर सहवाग ने कहा है कि भारतिय टीम के खिलाडियों का होसलाम बढ़ाने के लिए रखने के लिए मशूर पूर्व सलामी बले बाज सहवाग ने कहा कि बी सी सी आई को चैन समिती के प्रमुख को अधिक वेतन देने की जरूरत है एमाइस के प्रसाद की अगवाई वाली मौजूदा चैन समिती को उनके कम टेस्ट अनुभव के कारण अलोचना का सामना करना पड़ा है इस समिती के सदस्यों का कुल अनुभव 13 टेस्ट मैचों का है सहवाग ने हाला की कहा कि उन्हें नहीं लगता कि कुम्बले इस पद के लिए राजी होंगे क्यूंकि अध्यक्ष को अभी वार्शिक एक करोड रुपे का वेतन मिलता है इस पूर्व सलामी बले ब बंदना पसंद नहीं है उन्होंने कहा कि मैं लेख लेखता हूं कमेंटरी करता हूं और टीवी पर विशेशग्ये के रूप में भी आता हूं चयना करता बंदने काम मतलब है कि आपको काफी सीमाओं में बंदना होगा मुझे नहीं पता कि मुझे एतनी रोक पसंद कि नहीं वर्ष 2017 में भारतिय कोच की दर में रविवार शास्त्री से पिछड़ने वाले सहवाग ने कहा कि इस बार उन्होंने आवेदन नहीं किया सहवाग ने कहा कि 2017 में मुझे BCCI सचेव और दिवंगत, A.M.V. श्रीदर, महाप्रबंध क्रिकेट संचालन ने आवेदन करने के लिए कहा था इसलिए मैंने आवेदन किया इस बार किसी ने मुझे ऐसा करने को नहीं कहा इसलिए मैंने आवेदन नहीं किया सहवाग ने कहा कि उन्हें हितों का टक्राव से जुड़े नियम समझ में नहीं आते उन्होंने कहा कि मुझे समझ में आता है कि अगर मैं चैमन करता हूँ तो मैं एकडमी नहीं चला सकता लेकिन अगर मैं राश्ट्री कोच हूँ तो मुझे समझ में नहीं आता कि मैं एकड़ में क्यों नहीं चला सकता वेस्टन डीच के खिलाफ गुरुवार से शुरू हो रहे पहले क्रिकेट टेस्ट की अंतिम एकादश के बारे में पूछने पर सहवाग ने कहा कि अगर भारत पांच गेंदवाजों के साथ उत्तरने का फैसला करता है तो अजिंके रहाने को मौका मिलना चाहिए सेवाग ने कहा कि अजिंके रहाने काफी समय से चाओ थे नमबर पांचवे नमबर पर बल्लेबाजी कर रहे हैं इसलिए अगर पांच गेंदवाजों को खिलाया जाता है तो उन्हें खेलना चाहिए रोहित शर्मा का मौका तभी बनता है जब आप चार गेंदवाजों के साथ उत्रे इस दिगज बल्लेबाज का साथ ही मानना है कि न्यूजीलेंड के खिलाफ सेमी फाइनल में महेंदर सिंग दोनी को पांचवे नमबर पर बल्लेबाजी के लिए आना चाहिए था